बाहरी दुनिया में रुबीना दिलैक की बेस्ट फ्रेंड और साथ ही रुबीना दिलैक के साथ बेस्ट फ्रेंड होने के साथ साथ वो Bigg Boss का हिस्सा भी रह चुकी है। srishty Rode ने कुछ कहा है रुबीना दिलैक के सपोर्ट में, क्या कहनी है बताते हैं आपको इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. मैं यहाँ पर जो है रुबीना दिलैक के सपोर्ट में उतरती हुई नजर आ रही है srishty Rode. कल का दिन रुबीना दिलैक के लिए काफी भारी रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर उनकी जिस तरीके से sonali से लड़ाई हुई एक गाली के ऊपर, उससे कहीं ना कहीं घर का माहौल बहुत ज्यादा हिल गया था। इनफैक्ट घर क्लियरली कल दो ग्रुप्स में बट गया था, जहां पर एक ग्रुप नजर आ रहा था रुबीना, अभिनव, राखी और निकी का, वहीं दूसरा ग्रुप नजर आ रहा था यहाँ पर एजाज, राहुल, अली, अर्शी और sonali का। तो यहाँ पर घर कल क्लियरली बट गया था दो ग्रुप्स में। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा था जैसे कि जो sonali फोगाट ने किया है वो बिल्कुल गलत किया है, सिर्फ नाम फटने पर वो पूरे घर भर को अक्यूज करके उनको गाली देते हुए नजर आ रही थी, जिसके बाद रुबीना दिलैक ने इसके खिलाफ आवाज बुलंद की थी। हालांकि तब तक उन्होंने किसी को स्पेसिफिकली गाली नहीं दी थी, लेकिन रुबीना दिलैक को इस बात से आपत्ति थी कि जिस गाली का वो प्रयोग कर रही हैं वो कहीं ना कहीं पूरे घर के लिए कर रही हैं और वो गाली बहुत ज्यादा गलत मतलब रखती है। यहाँ पर हम आपको बता दें srishty Rode अब उतरी हैं रुबीना दिलैक के सपोर्ट में और ये बोलती हुई नजर आ रही हैं कि वो रुबीना दिलैक के के ऊपर प्राउड फील कर रही हैं, क्योंकि रुबीना दिलैक ने सही बात पर सही जगह स्टैंड लिया है, सही बात के लिए अपनी आवाज बुलंद की है। भाई ऐसे में रुबीना दिलैक को हम भी कहेंगे कि आपने बिल्कुल सही बात पर जो है एक स्टैंड लेकर sonali फोगाट को समझाने की कोशिश की कि ये गाली कितनी बड़ी हो जाती है, वो भी नाम फटने के ऊपर। This was not actually worth it. यहाँ पर ऑडियंस का भी काफी गुस्सा देखने को मिला है sonali फोगाट को, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से घर भर में गालियां दी हैं वो किसी को भी पसंद नहीं आया है। इनफैक्ट पुराने कंटेस्टेंट्स भी कहीं ना कहीं sonali को इस चीज के लिए बोल रहे हैं कि वेकअप गर्ल, ये जरूरी नहीं था। ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे srishty Rode के सपोर्ट मिलने पर रुबीना दिलैक को? आइए करते हैं कमेंट सेक्शन में इसी बात पर चर्चा और लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि और भी कई सारी खबरें हैं जो हमें आप तक पहुंचानी है।